Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज हम इस video में dairy technology course के बारे में जानेंगे। Dairy technology course क्या है या इसमें किस किस टाइप के कितने कोर्स अवेलेबल हैं जो आप कर सकते हैं। इस कोर्स को करने के लिए एलिजिबिलिटी क्या होती है, एडमिशन प्रोसीजर क्या है, अगर आप ये कोर्स कर लेते हैं तो इसके बाद आपकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या रहती हैं, आप किस फील्ड में जॉब ले सकते हैं। सो ये सारी जानकारी हम इस video में जानेंगे। अगर आप dairy technology से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं, video को एंड तक पूरा देखिएगा। लेकिन video स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या आपने अब तक channel को subscribe नहीं किया है, channel को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको notification टाइम से मिल सकेगा जब भी मैं कोई न्यू video अपलोड करूंगी। चलिए अब हम video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं dairy technology है क्या। Dairy technology के अंतर्गत सामान्यतः आधुनिक टेक्नोलॉजी से दूध और दूध से बनी हुई जो चीज़ें रहती हैं, विभिन्न उत्पाद रहते हैं, उनके बारे में जानकारी प्रदान करना होता है। दूध और दूध से बनने वाली जो चीज़ें हैं उनकी क्वालिटी इम्प्रूव करने से रिलेटेड जो जानकारी है वो स्टूडेंट को दी जाती है। इस जो प्रोडक्ट्स रहते हैं उनकी क्वालिटी कैसे इम्प्रूव की जाए, इससे रिलेटेड जानकारी आप इस कोर्स में पढ़ते हैं। इसके साथ ही इसके अंतर्गत milk production, milk processing, packaging, storage, इस तरह के जो कार्य रहते हैं वो सारे जो dairy technology course है उसके अंतर्गत आपको सिखाए जाते हैं। सो अगर आप dairy technology course करना चाहते हैं तो इसके लिए हम जान लेते हैं कौन कौन से कोर्सेज हैं dairy technology के अंतर्गत जो आते हैं जो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत से कोर्सेज आपके लिए मिलेंगे। इसमें जो सब्जेक्ट्स रहते हैं वो स्पेशलाइजेशंस कोर्सेज हैं, सब्जेक्ट्स हैं जिसको आप चूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप इंटरेस्ट रखते हैं। मैं यहाँ पर आपको मेन जो सब कोर्स हैं वो मैं आपको बता रही हूँ, फिर आपके ऊपर डिपेंड करता है जो स्पेशलाइजेशन है वो आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो रहते हैं उसमें डिप्लोमा कोर्सेज अवेलेबल है, डिप्लोमा इन dairy technology. अगर आप बीएससी कोर्स करना चाहते हैं तो इसमें बीएससी कोर्स भी अवेलेबल है। एमएससी, आफ्टर बीएससी आप इसमें एमएससी भी कर सकते हैं, बीटेक आप कर सकते हैं, एमटेक, एमबीएस या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा भी अवेलेबल है। इसके अलावा अगर आप इसमें आगे भी हायर क्वालिफिकेशन लेना चाहते हैं तो पीएचडी कोर्स भी अवेलेबल है, वो भी आप इसमें कर सकते हैं। सो ये dairy technology courses हैं जो आप अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग, आपकी जो भी एलिजिबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। सो हम आप इसके लिए देख लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या रहती है, कौन है जो इस कोर्स को कर सकते हैं। तो अगर आप ये कोर्स करना चाहते हैं, इसके लिए आपका जो एलिजिबिलिटी है वो 12th पास है साइंस सब्जेक्ट से। आपने साइंस सब्जेक्ट से किया है या आपने एग्रीकल्चर फील्ड में भी किया है तो वहाँ से भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं।
सो, अगर आपने साइंस सब्जेक्ट से मिनिमम 50 टू 55 परसेंट रहता है, ये अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ पर डिपेंड करता है, किसी में 50 तो किसी में 55 परसेंट मिनिमम रखा जाता है। ड्यूरेशन की अगर हम बात करें तो जिस तरह से मैंने आपको कोर्सेज यहाँ पर बताए हैं, अलग अलग कोर्सेज अवेलेबल हैं, तो उन्हीं के अकॉर्डिंग यहाँ पर दो साल से लेकर के चार साल तक के कोर्सेज हैं, दो साल, तीन साल, चार साल। ये आपके कोर्स पर डिपेंड करता है, आप डिप्लोमा कर रहे हैं या आप बैचलर डिग्री जो आप बीएससी कर रहे हैं या बीटेक कर रहे हैं। बीटेक आपका फोर इयर्स का रहता है, बीएससी आपकी थ्री इयर्स की रहती है और डिप्लोमा कोर्सेज आपके टू इयर्स के रहते हैं। सो ये आपके कोर्स पर डिपेंड करेगा। नेक्स्ट अब हम यहाँ पर कोर्स फीस देख लेते हैं। कोर्स फीस क्या रहती है, तो वैसे तो कोर्स पर डिपेंड करेगा, जिस तरह से कोर्सेज मैंने बताए, अगर आप आ, कौन सा कोर्स कर रहे हैं उस पर, लेकिन अगर हम एक एवरेज देखें तो लगभग आपका साठ सत्तर हज़ार से लेकर के पाँच लाख तक के आपके इसमें फ़ीस लग सकती है। और ये कॉलेज और इंस्टीट्यूट पर भी डिपेंड करता है, अलग अलग कॉलेजेस में अलग अलग इंस्टीट्यूट में कोर्स फ़ीस अलग अलग रहती है, तो थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा हो सकता है, लेकिन एक एवरेज इसका साठ सत्तर हज़ार से लेकर के पाँच लाख तक का रहता है। सो, ये तो हो गई eligibility, duration and course fees. अब हम देखते हैं एडमिशन प्रोसीजर क्या रहता है, आप किस तरह से एडमिशन ले सकते हैं इस कोर्स में। तो इस कोर्स में आप दोनों तरह से एडमिशन आपको मिलेगा। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से, किसी अच्छे कॉलेज से करते हैं तो वहाँ पर आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ सकता है, और अगर आप किसी प्राइवेट कॉलेज से करते हैं, कुछ एक प्राइवेट कॉलेजेस हैं जो आपको आपकी जो परसेंटेज रहती है उसके बेस पर आपको डायरेक्ट एडमिशन दे सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादातर आपको जो एडमिशन है वो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू ही मिल सकता है। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ एंट्रेंस एग्जाम शो कर रही हूँ, जैसे कि इसमें जो मेन एंट्रेंस एग्जाम है जिसके द्वारा आप एक अच्छा कॉलेज आपको मिल सकता है वो है all India entrance examination for admission A I E E A, ये आई सी ए आर के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। इसके द्वारा अगर आप ये एंट्रेंस एग्जाम देते हैं तो इसके द्वारा आप इंडिया में जो टॉप कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन आप ले सकते हैं। And second is West Bengal joint entrance examination W B J E E. And third is Bihar combined entrance competitive examination B C E C E. ये एंट्रेंस एग्जाम है, इसमें से अगर आप आई सी आर के द्वारा जो कंडक्ट कराया जाता है उसको आप देते हैं तो आप एक अच्छा कॉलेज आप इंडिया में आपको मिल सकता है। अब हम जानते हैं यहाँ पर जॉब के बारे में, आप किस तरह से जॉब ले सकते हैं। तो यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ एंड कंपनीज़ के नेम में आपको यहाँ पर कुछ सजेस्ट करूँगी फॉर एग्जांपल के लिए, लेकिन मैं यहाँ पर आपको क्लियर करूँ, गवर्नमेंट जॉब इसमें आप ले सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट के कंपैरिजन में आपको प्राइवेट जॉब के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। प्राइवेट जॉब में जैसे कि अगर आप ये कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं, जैसे अलग अलग कोर्सेज हैं उस पर भी डिपेंड करेगा आपकी जॉब। तो जॉब के ज़्यादातर जो मौके हैं वो डेयरी फार्म या cooperative milk product processing, manufacturing, इसके अलावा food industries and quality control organisations होते हैं, इसमें भी अपॉइंट किए जाते हैं। तो आप इस तरह से ये जॉब फील्ड्स हैं जहाँ पर आप जॉब ले सकते हैं।
अगर आप टीचिंग में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप उन्हीं इंस्टीट्यूट में हर क्वालिफिकेशन लेने के बाद में आप इन्हीं इंस्टीट्यूट्स में, कॉलेजेस में टीच भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप आर एन डी इंस्टीट्यूट के लिए कार्य करने के साथ साथ आप एंटरप्रेन्योरशिप का भी ऑप्शन है आपके पास, आप उसको भी चूज़ कर सकते हैं। सो ये आपके जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आप गवर्नमेंट के कंपैरिजन में आपको प्राइवेट जॉब के ज़्यादा चांसेस इसमें रहेंगे। इसके साथ ही आ, कुछ कंपनीज़ के नेम मैं आपको यहाँ पर बताऊँगी, जैसे कि Amul dairy, Mother dairy, Nestle, Reliance, Hindustan Unilever, Metro dairy limited या ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज। सो इस तरह की जो कंपनीज़ हैं उसमें आप जॉब ले सकते हैं। सो, यहाँ पर आपका ये क्लियर हुआ कि अगर आप ये कोर्स करते हैं तो गवर्नमेंट जॉब आपको मिल सकती है, मिल सक इसमें भी वैकेंसीज आती हैं, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में आपके ज़्यादा चांसेस रहेंगे। अब हम सैलरी की बात करते हैं तो सैलरी यहाँ पर आपकी लगभग स्टार्टिंग में पंद्रह हज़ार से लेकर के सत्तर हज़ार रहती है। ये स्टार्टिंग सैलरी है, क्योंकि जब आप ये कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो आप एज अ ट्रेनी ज्वाइन करते हैं, जो कंपनीज आपको भर्ती करती हैं एज अ ट्रेनी आपको जॉब पर रखती हैं, तब आपकी सैलरी थोड़ा कम रहती है। लेकिन अगर आप एक्सपीरियंस आपका हो जाता है, आपका टाइमिंग हो जाने के बाद आपको मैनेजर की पोस्ट तक आप पहुंच सकते हैं। तो मैनेजर की पोस्ट पर जब आप पहुंचते हैं तो वहां पर आपकी सैलरी ज़्यादा रहती है। सो ये आपकी सैलरी एक एवरेज है कि स्टार्टिंग में आपका पंद्रह हज़ार, दस पंद्रह हज़ार आपका स्टार्टिंग में आपका रहता ही है, उसके बाद आपका एक्सपीरियंस के साथ इंक्रीज़ हो जाती है। और ये जो जॉब है वो आपके कोर्स पर डिपेंड करती है। आपने बीएससी करने के बाद आप जॉब ले रहे हैं, आप डिप्लोमा करने के बाद जॉब ले रहे हैं, या आपने बीटेक किया है, एमटेक किया है, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन जो डिग्री है वो ली हुई है एमटेक, या आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा लिया हुआ है। ये क्या है, कोर्सेज के अकॉर्डिंग आपको पोस्ट मिलती है, जॉब मिलती है, तो आपकी सैलरी भी उस पर डिपेंड करेगी। सो Friends, ये थी जानकारी Dairy technology course से जुड़ी हुई। जो भी Dairy technology course से रिलेटेड आप कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं Dairy technology से, एंड कौन सा कोर्स आप कर सकते हैं, इसमें एलिजिबिलिटी क्या रहती है, सिलेक्शन प्रोसीजर यानी कि एडमिशन प्रोसीजर क्या है, ये सारी जानकारी मैंने आपको इस video में दी है। अगर आपको ये video पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो, तो video को लाइक कर लीजिएगा, channel को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि notification टाइम से मिल सकेगा। Thank you.